इस फिल्म की कहानी एक ऐसे लड़के के उपर आधारित है जो एक लड़की के बैट के नीचे छुप जाता है और फिर वो लड़की रात को अपने हस्बेंड के साथ जो भी कारकरम करती है वो लड़का उन्हें छुप कर देखता रहता है अब ये लड़का कौन है और वो ऐस उसके बैट के नीचे छुपा हुआ था वो उस लड़की के पैरों को नीचे से देख ही रहा होता है कि तभी हमापर उसका हस्बेंड आ जाता है और वो उस लड़की को बैट पर फैक देता है तभी मिट्सूई उन दोनों के कपड़े उतरते वे देखता है और फिर वो दे अकेला ही रहता था क्योंकि स्कूल में सभी लोग उसे इग्नोर करते थे और उसके होने या ना होने से किसी को कोई मतलब नहीं था अब ऐसे ही टाइम बीथता है और मिटसुई कॉलेज पहुच जाता है फिर एक दिन क्लास में मिटसुई का टीचर उससे कोशन पूछता है ज जिसके लिए चिहरो भी हा बोल देती है इसके बाद कॉफी पीते वे चिहरो मिटसुई से उसकी होबिस के बार में पूछती है जिस पर वो बोलता है कि उसे ट्रॉपिकल फिशिस बहुत पसंद है और उसका पूरा घर एक्वेरियम से भरा हुआ है वो चिहरो को बोलता है क कि मिट्सुई आखरी बाद चीहरों से उस कैफे में मिला था और उसके बाद से वो आज तक चीहरों से कभी नहीं मिला। पर वो अभी भी चीहरों को बुलानी पाया है और आज तक उसे ही ढून रहा है। फिर ऐसे ही एक दिन उसे कुछ डिटेक्टिव्स की मदद से चीहरो का पता मिल जाता है जिसको पाकर वो बहुत खुश होता है पर इसके साथ ही उसे ये भी पता चलता है कि चीहरो की अब शादी हो चुकी है और उसकी एक छोटी बेटी भी है अब मिट्सुई तुरंती उसक कर हैरान हो जाता है कि इन 11 सालों में ऐसा क्या हुआ कि चीहरो की ऐसी हाला तो गई इसलिए मिट्सुई डिसाइड करता है कि वो चीहरो को पहले की तरह खुश मिसाज बनाएगा इसके लिए वो उसके घर के ही सामने एक एक एक्वेरियम शोप रेंट पे लेता है और उसी मिट्सुई एक टैलिसकोप की मदद से चीरो पर नज़र रख रहा था जो कि अपने हस्बेंड के साथ डिनर कर रही थी पर तबी अचानक उसके हस्बेंड के पिछवाड़े में चुलसी मचती है और वो चीहरो को वहीं पर ही पीटने लग जाता है जिसको देखकर से उसकी एक आँख सूज गई थी अब ये देखकर मिट्सुई भी समझ जाता है कि चीहरो और उसके हस्बेंड के बीच में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा अब इसके बाद से ही मिट्सुई चीहरो के गर के बाहर एक फूलो का गुलदस्ता और एक काड रखा करता था जिसको चीहरो रोज कूडे में फैक दिया करती थी यहां तक कि उसे ये भी जानने में कोई इंटरस्ट नहीं था कि ये समान कौन बेज रहा है फिर एक दिन चीहरो मिट्सुई की एक्वेरियम शॉप पर आती है जिसको देखकर मिट्सुई बहुत खुश हो जाता है वहाँ चीहर चीहरो बहुत खुश हो जाती है और मिट्सुई ने भी ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो चीहरो को उदास नहीं देख सकता था इसके बाद मिट्सुई चीहरो के गर पर फिश टैंक फिट करने के लिए जाता है और फिर टैंक लगने के बाद चीहरो बहुत जदा खुश हो ज इसके साथी वो एक लाइटर में माइक भी फिट कर देता है और वो उसे चीहरो के बैडरूम में रख देता है ताकि वो उसके और उसके हस्बेंड के बीच की सारी बाते सुन सके इसके बाद मिटसुई वापस अपने घर आ जाता है और फिर रात को जब चीहरो का हस्बेंड वापस घर पर आता है तो उस माईक की मदद से मिटसूई को पता चलता है कि चीहरो का हस्बेंड उसे बहुत मारता पीटता है अब ये सुनकर मिटसूई को बहुत जदा बुरा लगता है पर वो बेचारा कुछ कर नहीं सकता था फिर अगले दिन जब चीहरो अपनी बेटी को बाहर निकली रहा होता है कि तभी उसे याद आता है कि वो अपनी डुब्लिकेट चाबी तो चीहरो के कमरे में ही बूल गया है पर तभी वापस चीहरो भी वापस अपने घर आ जाती है अब मिटसूई के पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था इसलिए वो चाबी को वहीं छ जबरदस्ती को उसके बैड के नीचे से महसूस करने लगता है इसके बाद अगले दिन जब चीहरो का हस्बेंट सो कर उठता है तो उसे वहाँ पर मिटसूई का बेजा हुआ एक काड मिल जाता है अब यह देखकर उसको बहुत गुसा आता है और फिर वो चीहरो को कुत्ते की तरह पीटना शुरू कर देता है क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि चीहरो का किसी के साथ अफैर चल रहा है अब मिटसूई भी यह सब देखकर रोने लगता है क्योंकि चीहरो की यह हालत उसी के ही बेजेवे काड की वज़े से हुई थी फिर आदी रात को जब चीहरो का पाट अब से बाहर निकालता है और उसके शरीर को एक ब्लैंकेट से धकर वहाँ से वापस अपने घर चला जाता है फिर अगले दिन जब चीहरो उठती है तो वो अपने उपर रखे ब्लैंकेट को देखकर समझ जाती है कि कोई तो है जो उसकी मदद कर रहा है इसके बाद चीहरो अपने बेडरूम में आती है और वहां पर जोर-जोर से चिलाने लगती है कि अगर तु मेरी बात उन पार रहे हो तो प्लीस मेरी मदद करो दूसरी तरफ मिसुई भी चीहरो की बाते सुन लेता है और फिर वो डिसाइड करता है कि अगर इस बार चीहरो के पती ने ये सबी बाते बताती है और कहती है कि उसे अपने फादर से मिलने जाना है और उसका चूतिया पती उसे मना कर देता है और बोलता है कि कि तुम कहीं नहीं जाओगी मरने दोस्ष बुट्डे को मुझे कोई फरक नी बढ़ता अभी सुनने के बाद चीरो को भी गुसा आजाता है और वो अपने हस्बेंड को एक थपड मार देती है तबी उसका हस्बेंड गुसे में उसे फिर से पीटना शुरू कर देता है पर तबी माँ पर हम मिट्सुई को देखते हैं जो परदे के पीछे छुपा हुआ था और वो बहुत कोशिश करता ह कि वो उसके हस्बेंड को मार डाले पर वो ऐसा करने की हिम्मद जुटा नहीं पाता और अपने घर आकर खुद को ही कोसने लगता है वो गुसे में खुद को ही इलेक्टिक शोक दे देता है जिससे वो वहीं पर बेहोश हो जाता है फिर अगले दिन जब उसे होश आता है त चीरो को उस लाइटर में से कुछ आवास सुनाई देती है तो चीरो उस लाइटर को खोल कर उसमें से माइक को बाहर निकाल लेती है अब माइक को देखकर चीरो समझ जाती है कि इसी से ही वो अंजान आदमी उसकी मदद कर रहा है तब ही चीरो के रूम की घंटी बशती है और उसे लगता है कि शायद ये वही आदमी होगा जो उसकी मदद कर रहा है। पर जब चीरो गेट खोलती है तो वहाँ पर उसका हस्बेंड होता है और वो चीरो को पीरतावा वापस घर ले आता है। और वो वहाँ पर भी उसे मारना शुरू कर देता है। चीरो अपने आपको बचाने की कोशिश भी करती है पर वो इसमें नाकाम्याब रहती है। लेकिन तभी महाँ पर मिट्सुई आ जाता है और उसके हस्बेंड को इलेक्टरिक शौक देकर बेहोश कर देता है। अब इससे पहले कि वो वापस होश में आता मिट्सुई उसका गला गोट कर उसे मार डालता है। वहाँ चीरो देखती है कि ये वही एक्वेरियम वला आदमी है पर वो उसे पैचाननी पारी थी कि ये वही लड़का है जिससे वो 11 साल पहले मिली थी। फिर अगले दिन मिट्सुई पुली स्टेशन जाकर खुद को सेरेंडर कर देता है। वही दूसरी तरफ चीरो उससे मिलने उसके घर पर आती है लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता। पर उसे वहाँ पर उसके कॉलेज की कुछ फोटोस मिलती है जिसको देखकर उसे याद आ जाता है कि ये उसका क्लास्मेट मिट्सुई है। इसके बचीरो भागते वे पुली स्टेशन जाती है और मिट्सुई को उसका नाम लेकर बुलाती है। अब चीरो के मूँ से अपना नाम सुनकर मिट्सुई बहुत खुश हो जाता है और इसी के साथी ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है।